Good morning class third. Okay, हम कर रहे हैं activity two on page number 136 and your question number third, change into metre and centimetre. हमने क्वेश्चन नंबर फर्स्ट किया था एंड क्वेश्चन नंबर टू भी कर लिया है। अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री। कैसे करना है ये थोड़ा सा ध्यान देखना। पहले था चेंज इनटू centimetre, नेक्स्ट था चेंज इनटू मीटर। जब एक ही चीज़ में कन्वर्ट करना हो तो हम करते हैं मल्टीप्लाई। अभी आप छोटे हो ना इसलिए ये वाली ट्रिक चलेगी। जब आप किसी चीज़ को एक टर्म में कन्वर्ट करते हो ना तो क्या करते हो, मल्टीप्लाई। लेकिन जब आप किसी चीज़ को टू टर्म्स में कन्वर्ट करोगे, जैसे change into metre and centimetre, जैसे यहाँ पे है change into kilometre and metre, तो आप क्या करोगे, डिवाइड। एक में कन्वर्ट करोगे तो मल्टीप्लाई करोगे, अगर दो चीज़ों में चेंज कर रहे हो या कन्वर्ट कर रहे हो तो क्या करोगे, डिवाइड करोगे। Clear? Okay, your first question is 438 centimetre change into metre and centimetre. कहते हैं कि 438 को चेंज करो metre एंड centimetre में, और आपके पास टर्म क्या गिवन है, 438। पहले आपने इस हमें पता होना चाहिए कि centimetre कितने मीटर्स के इक्वल होता है। हमें पता है कि 100 centimetre जो होता है वो 1 metre के इक्वल होता है। क्लियर? ऐसा ही करते आ रहे हैं ना, 1 metre is equal to 100 centimetre. Okay, आपको पता है कि एक metre कितने के इक्वल होता है, 100 centimetre के। लेकिन देखो ये आपके डिवाइड्स हैं, दो चीज़ों में कन्वर्ट करना है तो आपने एक बात याद रखनी कि जो एक centimetre है वो किसके इक्वल होता है, वन ओवर हंड्रेड metre के इक्वल होता है। क्लियर? चाहे तो आप ये भी टर्म्स लिख सकते हो, चाहे तो आप ये भी, वैसे ये वाली टर्म लिखना क्योंकि आपको याद रहेगा कि अब आपने डिवाइड करना है। वैसे मैंने और डाल दिया है, लेकिन आप फिर भी ये वाली टर्म लिखना क्योंकि वो तो आपको पता है कि one metre is equal to hundred centimetre होता है। लेकिन हमें दो चीज़ों में कन्वर्ट करना है और इधर centimetre है तो centimetre को ही metre में कन्वर्ट करना है। जो एक centimetre होता है वो कितने मीटर्स के इक्वल होता है, one over hundred divide. Okay, सबसे पहले अब आपने क्या करना है कि 438 को किसके साथ डिवाइड कर देना है, 100 के साथ, क्योंकि metre एंड centimetre है तो 100 के साथ करोगे। अगर किलोमीटर एंड metre होता तो 1000 के साथ करती हो। metre एंड centimetre को किसके साथ डिवाइड करना है, 100 के साथ। अब पॉइंट लगाना है, वो कैसे, नीचे आपके पास कितने ज़ीरो हैं, वन टू, कितने ज़ीरो हैं, टू ज़ीरो हैं। तो आपने ये जो 438 है उसके पीछे से टू डिजिट छोड़ के क्या लगा देना है, पॉइंट। टू ज़ीरो है तो टू डिजिट छोड़ के क्या लगा देना है, पॉइंट। क्लियर? तो जो पॉइंट से पहले वाला है वो metre हो जाएगा, जो पॉइंट से बाद वाला है वो centimetre हो जाएगा। तो फोर क्या हो गया, metre, एंड थर्टी एट क्या हो गया, centimetre. क्लियर?
आप ये वाला चाहे लिखना हो तो लिख लेना, अदरवाइज ये वाला ज़रूर लिखना, 1 centimetre is equal to 1 over 100 metre. अगर दो चीज़ों में कन्वर्ट करना है तो उसको डिवाइड करना है, metre and centimetre की बात हो रही है तो 100 के साथ करेंगे। देखेंगे कि नीचे कितने ज़ीरो हैं, 2 ज़ीरो हैं, तो हमने ये वाली 438 के पीछे से 2 डिजिट छोड़ के क्या लगा देने हैं, पॉइंट। सो पॉइंट से पहले वाला क्या हो जाता है, metre, एंड पॉइंट से बाद वाला क्या हो जाएगा, centimetre. Okay, next your B part is, B part is 736 centimetre, ये वाला। अब हमने क्या करना है, अगेन 1 centimetre जो होता है वो 1 ओवर 100 metre के इक्वल होता है। 736 को किसके साथ डिवाइड करेंगे, 100 के साथ। ओके, अब नीचे कितने ज़ीरो हैं, 2 ज़ीरो हैं, तो पीछे से 2 डिजिट छोड़ के क्या लगा देंगे, पॉइंट। सो पॉइंट से पहले वाला क्या हो जाएगा, metre, एंड पॉइंट के बाद वाला क्या हो जाएगा, centimetre. 7 is metre and 36 is centimetre. Next C part is, अब सपोज कर लो ये हो 6128 centimetre. अगेन centimetre को किस में कन्वर्ट करना है, metre एंड centimetre में। 1 centimetre is equal to 1 over 100 metre. तो 6128 को किसके साथ डिवाइड करना है, 100 के साथ। नीचे कितने ज़ीरो हैं, 2। सो 6128 के पीछे से 2 डिजिट छोड़ के क्या लगा देना है, पॉइंट। तो 1 2 पॉइंट कहाँ पे आ गया, यहाँ पे, यहीं पे आया। तो 61 क्या हो गया, metre, एंड 28 क्या हो गया, centimetre. क्लियर? याद रखना कि जो पीछे से 2 डिजिट, यहाँ पे 2 भी हो सकती है, हर बार ये नहीं होता कि 1 हो। बच्चे मोस्टली इसमें मिस्टेक करते हैं कि यहाँ पे तो 1 होना था, 6 metre कर देते हैं एंड 128 centimetre कर देते हैं। क्लियर? ऐसा नहीं है, 61 metre करोगे एंड 28 क्या करोगे, centimetre. पॉइंट्स लगा के फिर करना है। Next is D part, 1829 centimetre. Again centimetre को किस में कन्वर्ट करेंगे, metre में। तो 1829 को किसके साथ डिवाइड करेंगे, 100 के साथ। नीचे कितने ज़ीरो हैं, 2, सो पीछे से 2 डिजिट छोड़ के क्या लगा दोगे, पॉइंट। सो पॉइंट से पहले वाला क्या हो गया, metre, एंड पॉइंट से बाद वाला क्या हो जाएगा, centimetre. क्लियर? फोटो आपके पास पहुंच जाएगी। सो ऐसे ही ये एक्सरसाइज है जो थोड़ी सी टफ होती है, ठीक है, इसलिए इसको सबसे ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है आपने। सो ईजी है, बस डिवाइड किया और पॉइंट लगाया है। इसमें बुक में आपके मैंने वैसे ना सी एंड डी नहीं करवाया, तो आप हो सके तो प्रैक्टिस कर लेना खुद रफ नोटबुक पे। Okay, thank you so much, have a nice day.